वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ज्योग्राफी स्टार्ट कर रहे हैं, भूगोल पढ़ने वाले हैं और यहाँ पर हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे ब्रह्मांड से। ब्रह्मांड से संबंधित तथ्यों को जानेंगे, फिर एक एक टॉपिक को कवर करते जाएंगे। ये वीडियो आपका यूपी पीसीएस लेवल का रहेगा, यूपी पीसीएस, यूपीपीएससी के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आपका प्रीलिम्स का एग्जाम हो, चाहे आपका आरओ एआरओ प्रीलिम्स का एग्जाम हो, या फिर आप बीईओ का एग्जाम देने वाले हों, बीडीओ, यूपी ट्रिपल एससी, बैंक एसएससी, सबके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें हम सारे तथ्यों को कवर करने वाले हैं जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ब्रह्मांड को जानेंगे। भूगोल की शुरुआत ही ब्रह्मांड से होती है, तो इसको पढ़ेंगे। अब ब्रह्मांड क्या है? ब्रह्मांड अनगिनत संभावनाओं के लिए जाना जाता है, इसका विस्तार लगातार होता रहता है और आज तक पूरी तरह से कोई इसके बारे में नहीं जान पाया कि क्या है ब्रह्मांड में, क्या सारी चीज़ें हैं। इसकी खोज अभी तक पूरी तरह से नहीं हुई है। अ, वैज्ञानिकों के लिए सबसे बड़ी जिज्ञासा का विषय रहता है और लगातार इसके ऊपर कार्य चलता रहता है। तो अगर इसकी शुरुआत करें कि ब्रह्मांड की खोज, अ, कहाँ से हुई, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, तो एक खगोल शास्त्री थे क्लाडियस टॉलमी, जो कि 140 ईस्वी में आए। इन्होंने एक अवधारणा दी है जियोसेंट्रिक। इनका जन्म 100 ईस्वी में हुआ था। 140 ईस्वी में इन्होंने एक जियोसेंट्रिक अवधारणा दी। ये मिस्र यूनानी परंपरा के खगोल शास्त्री थे, दार्शनिक थे और एक एस्ट्रोनॉट भी थे। इनके द्वारा सिद्धांत दिया गया जियोसेंट्रिक, ये अवधारणा थी इनकी, इसका प्रतिपादन इन्होंने किया। जियो का तात्पर्य आप सब जानते हैं भूगोल से होता है, या फिर कह लें हमारी पृथ्वी, जियो पृथ्वी और सेंट्रिक मतलब केंद्र। तो इनका जो सिद्धांत था उसमें कहा गया कि पृथ्वी ब्रह्मांड के केंद्र में है। इन्होंने कहा कि पृथ्वी ब्रह्मांड के केंद्र में है। तो सबसे पहले शुरुआत इनके द्वारा की गई। इस सिद्धांत के अनुसार, यानी जियोसेंट्रिक सिद्धांत के अनुसार पृथ्वी ब्रह्मांड के केंद्र में है, ऐसा इन्होंने कहा। सूर्य या फिर अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं, ये इनके द्वारा कहा गया। तो टॉलमी की अवधारणा थी जियोसेंट्रिक और इनने कहा कि पृथ्वी ब्रह्मांड के केंद्र में है, यानी कि हमारी अर्थ केंद्र में है ब्रह्मांड के, बाकी सूर्य और बाकी ग्रह इसकी परिक्रमा कर रहे हैं। इसके बाद कोपरनिकस आए। कोपरनिकस आए, ये पोलैंड के थे, पोलैंड के एस्ट्रोनॉट थे। 1543 लगातार अनुसंधान चलते रहे, लेकिन ये काफ़ी गैप हो गया। 140 बीस ईस्वी में टॉलमी ने कहा, फिर 1543 ईस्वी आई। आप देख सकते हैं कितना सारा गैप है, कितना सारा समय बीत गया। तो अनुसंधान तो चलते गए, लेकिन इनकी अवधारणा को थोड़ा बहुत लोगों ने सुना। अब इन्होंने जाकर कोई ऐसे वो नहीं किया, इन्होंने अपने आप से एक तथ्य दे दिया, एक विचार इनके मन में आया, ठीक है, तो इन्होंने तथ्य दिया। ऐसे ही फिर कोपरनिकस आए, इनके मन में इन, इन्होंने ऐसा विचार किया या फिर इन्होंने अपना सिद्धांत दिया।
इन्होंने कहा कि जो ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड के केंद्र में पृथ्वी नहीं है, ब्रह्मांड के केंद्र में क्या है, सूर्य है और बाकी सारे ग्रह उसकी परिक्रमा करते हैं। तो ये सिद्धांत कॉपरनिकस था। कॉपरनिकस ने हेलियोसेंट्रिक अवधारणा दी थी, इसलिए क्योंकि सूर्य केंद्र में माना जाता है, इनके सिद्धांत के अनुसार सूर्य क्या था, केंद्र में था, बाकी जो पृथ्वी है उसका परिक्रमा कर रही है। तो हेलियो का तात्पर्य होता है सूर्य से, सेंट्रिक मतलब केंद्र में, तो इनके सिद्धांत को कहते हैं हेलियोसेंट्रिक। जो पृथ्वी केंद्र में मान रहे थे उनके सिद्धांत को कहा गया जियोसेंट्रिक। दोनों ही आपको I think clear हो गए होंगे, ठीक है। ये 1543 में दिया गया था, पोलैंड के थे निकोलस कॉपरनिकस, इन्होंने हेलियोसेंट्रिक अवधारणा दी, ठीक है। इसके बाद एक केपलर भी आए थे। केपलर ने कहा कि सूर्य जो है वो सौरमंडल के केंद्र में है, ठीक है, थोड़ा सा अलग थी। इन्होंने ब्रह्मांड का केंद्र माना सूर्य को, और जो केपलर थे, केपलर के सिद्धांत भी कभी अगर पूछ लें आपको तथ्यों में दे सकते हैं, तो केपलर की अवधारणा थी कि जो सूर्य है वो सौरमंडल का केंद्र है, जो सौरमंडल होता है उसका केंद्र सूर्य है, बाकी सभी ग्रह उसकी परिक्रमा कर रहे हैं। तो ये इन दोनों के जो सिद्धांत थे उसमें थोड़ा सा अंतर था। फिर 1805 में हर्शेल आए, ये ब्रिटेन के खगोल शास्त्री थे विलियम हर्शेल। इन्होंने कहा कि सौरमंडल आकाश गंगा का एक अंश मात्र है, मतलब जो सौरमंडल है हमारा वो आकाश गंगा का एक हिस्सा है या फिर एक अंश मात्र है, एक भाग है आकाश गंगा का। आकाश गंगा के बारे में भी बताया गया। इसके बाद आए एडविन पी हब्बल 1925 में, इन्होंने ब्रह्मांड का व्यास बता दिया। कोई नापा नहीं था, अनुमान के आधार पर इन्होंने बताया कि 250 करोड़ प्रकाश वर्ष, इन्होंने कहा कि जो हमारा ब्रह्मांड है उसका व्यास है, इतना बड़ा जो है ब्रह्मांड है 250 करोड़ प्रकाश वर्ष का। प्रकाश वर्ष यहाँ पर क्या है, दूरी का मात्रक है, जो कि दो ग्रहों के बीच की दूरी मापती है, तारों के बीच की दूरी, आकाश गंगाओं के बीच की दूरी को प्रकाश वर्ष में ही मापा जाता है। इसके अंदर हमारी आकाश गंगा की भांति लाखों आकाश गंगाएं जो हैं स्थित हैं। इन्होंने ये भी कहा कि हम जिस आकाश गंगा में रहते हैं सिर्फ वही आकाश गंगा नहीं है, और भी एग्जिस्ट करती हैं ब्रह्मांड में, और कई सारी आकाश गंगाएं भी जो है मिल्की वे जो है वो आकाश गंगाएं जो है ब्रह्मांड में और भी हैं, और भी एग्जिस्ट करती हैं, लाखों आकाश गंगाएं हैं, एक दो नहीं है, लाखों हैं। तो ये अनुसंधान लगातार होते रहे। यहाँ पर हमने जाना कि ब्रह्मांड की अवधारणा कहाँ से आई, ठीक है। फिर ब्रह्मांड की उत्पत्ति के सिद्धांत दिए गए। इसमें सबसे ज़्यादा जो सिद्धांत मान्य है, जिसको सबसे ज़्यादा माना गया लोगों के द्वारा भी या फिर कहें प्रमाणित किया रहा, वो है big bang theory, big bang सिद्धांत। इसको महाविस्फोटक सिद्धांत भी कहते हैं। ये जो सिद्धांत है ये दिया था जॉर्ज लेमेंटियर ने, जॉर्ज लेमेंटियर के द्वारा दिया गया था और इसी को हम पढ़ेंगे। बाकी ये जो दो सिद्धांत हैं, साम्यावस्था का सिद्धांत, दोलन का सिद्धांत, इसको इतना प्रमाणिक नहीं माना गया, लोगों ने भी इसका ज़्यादा समर्थन नहीं किया। तो इन दोनों सिद्धांत के बारे में पढ़ने से कोई मतलब नहीं है, हम बिग बैंग थ्योरी पढ़ेंगे, यहीं से प्रश्न भी पूछे जाते हैं। जॉर्ज लेमेंटियर ने बिग बैंग सिद्धांत दिया था। अगर साम्यावस्था सिद्धांत पूछे किसके द्वारा दिया गया था, तो ये थॉमस गोल्ड और हरमन बॉडी ने दिया था। दोलन सिद्धांत जो है ये दिया था डॉक्टर एलन संडेजा ने, ठीक है। अब आगे बात करेंगे बिग बैंग थ्योरी की या फिर महाविस्फोटक सिद्धांत।
ये जो सिद्धांत है ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है। इसका प्रतिपादन बेल्जियम के खगोल शास्त्री जॉर्ज लेमेंतियर ने किया था। इनके अनुसार ब्रह्मांड लगभग पंद्रह अरब वर्ष पूर्व से हुआ था, मतलब जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति है पंद्रह अरब वर्ष पूर्व हुई थी। इसमें अचानक से विस्फोट होने के कारण पदार्थों का बिखराव हो गया। इससे काले और सामान्य पदार्थ निर्मित हुए, जिनके समूहन से अनेक ब्रह्मांडीय पिंडों का सृजन हुआ। तो इनके द्वारा कहा गया कि एक ब्रह्मांड था, ब्रह्मांड में अचानक से विस्फोट हो गया तो इसके जो पदार्थ हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में जाकर गिर गए। अब ये जो ब्रह्मांडीय जो ये जो समूहन था ये धीरे-धीरे पास आए, मिलते गए और इन्हीं के समूहन से ये जो एक पिंड का आकार ले लिया इन्होंने, पिंडों का जो ब्रह्मांडीय पिंड है उनका सृजन हुआ। इनके चारों ओर सामान्य पदार्थों के जमाव से जिससे उसके आकार में वृद्धि हुई और इस प्रकार आकाशगंगा का निर्माण हुआ। तो ये इनका सिद्धांत था। ब्रह्मांड के रहस्य को जानने के लिए European Centre for Nuclear Research CERN ने 30 मार्च 2010 को जेनेवा में पृथ्वी की सतह से 100 फीट नीचे और 27 फीट लंबी सुरंग में लॉर्ड्स हैड्रॉन कोलाइडर नामक ऐतिहासिक महाप्रयोग सफलतापूर्वक किया था। ठीक है, ये प्रयोग हुआ था 2010 में। सर्न ने 4 जुलाई 2012 को हिग्स बोसोन के समान सब एटॉमिक पार्टिकल की खोज की। तो एक नया पार्टिकल यहाँ पर जो है हिग्स बोसोन के समान खोजा गया था, सब एटॉमिक पार्टिकल किसके द्वारा? सर्न के द्वारा 4 जुलाई 2012 में। ठीक है, तो ये प्रयोग लगातार होते ही रहते हैं, वैज्ञानिक नए नए प्रयोग करते रहते हैं। उनमें वैज्ञानिक होना ही जिज्ञासा कहलाती है और वैज्ञानिकों में बहुत सारी जिज्ञासाएं होती हैं। अगर उन्होंने देखा कि ब्रह्मांड में एक आकाशगंगा है तो वो देखेंगे क्या और भी है, उनमें ये जिज्ञासा आएगी। साइंटिस्ट होने का मतलब ही है कि आप में ज़्यादा जिज्ञासा रहे और आप नई नई खोजें करते रहें। अगर कोई साइंटिस्ट है जिसमें जिज्ञासा ही नहीं है, वो नई नई खोजें ही नहीं करेगा तो फिर वो वैज्ञानिक ही क्यों कहलाएगा। तो ये नई नई खोजें करते रहते हैं। जैसे इनको पता चल गया कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसी हुई या फिर इन्होंने मान ली, लगा कि लगभग अवधारणा ये आ, मानी जा सकती है, ज़्यादा ये तथ्यों से ज़्यादा मेल खा रही है, मान सकते हैं, तो उसके बाद फिर वो वहीं नहीं रुकते और भी चीज़ों की खोज करते रहते हैं। तो इसी क्रम में वो वो फिर आगे बढ़ते रहते हैं, तो फिर और भी प्रयोग चलते रहते हैं और लगातार अभी भी ब्रह्मांड के ऊपर प्रयोग वैज्ञानिकों के द्वारा किए जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में जाना। इसके बाद देखते हैं आकाशगंगा। आकाशगंगा क्या है? ब्रह्मांड में लगभग 100 अरब आकाशगंगाएं हैं। आकाशगंगा होती है असंख्य तारों का पुंज, जिसमें एक केंद्रीय बल और तीन घूर्णन भुजाएं होती हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि आकाशगंगा क्या होती है तो असंख्य तारों का पुंज कहलाती है आकाशगंगा। अब इससे संबंधित और तथ्य देखते हैं। लिमन अल्फा ब्लॉब्स अमीबा के आकार की एवं 20 करोड़ प्रकाश वर्ष चौड़ी विशालकाय आकाशगंगा एवं गैसों का समूह है।
एंड्रोमेडा हमारी आकाशगंगा के सबसे निकट की आकाशगंगा है, जो हमारी आकाशगंगा से 2.2 मिलियन प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। हमारी आकाशगंगा को मंदाकिनी कहते हैं। हम इसको क्या कहते हैं? मंदाकिनी। जिस आकाशगंगा में पृथ्वी है या फिर हम रह रहे हैं, उसको मंदाकिनी कहा जाता है। इसकी आकृति कैसी है? सर्पिल के आकार की है। व्यास इसका एक लाख प्रकाश वर्ष है। नासा ने हब्बल टेलीस्कोप की सहायता से रैलिक Galaxy की Galaxy की खोज की थी। Galaxy एक जो है इसको खोजा गया था हब्बल टेलीस्कोप के द्वारा और ये नासा ने खोजा था। नासा क्या है? नासा अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है। जैसे भारत की अंतरिक्ष एजेंसी इसरो है, ऐसी ही अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा है। हर एक देश की अपनी अंतरिक्ष एजेंसी होती है और उसका कुछ नाम होता है जो खोजें आदि करती रहती है। अब यहाँ पर हमने इसको देखा। नेक्स्ट हमारा तथ्य है, सूर्य हमारी आकाशगंगा का एक तारा है। यह आकाशगंगा की परिक्रमा 20 करोड़ वर्षों से भी अधिक समय से कर रहा है। साइरस, यहाँ से प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है, साइरस या फिर डॉग स्टार पृथ्वी से 9 प्रकाश वर्ष दूर, दूरी पर स्थित है और यह सूर्य से दुगने द्रव्यमान वाला तारा है तथा सूर्य से 20 गुना चमकीला है। तो आपसे एग्जाम में पूछते हैं सबसे चमकीला तारा कौन सा है, तो ये साइरस ही है या फिर डॉग स्टार इसको कहते हैं। प्रॉक्सिमा सेंचुरी से भी प्रश्न पूछते हैं। प्रॉक्सिमा सेंचुरी सूर्य का सबसे निकटतम तारा है और यह सूर्य से 4.3 प्रकाश वर्ष दूरी पर स्थित है। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है, जुलाई 2017 में 2017 में भारतीय खगोलविदों ने आकाशगंगाओं के एक अत्यधिक बृहद समूह या फिर सुपर क्लस्टर की खोज की थी, जिसका नाम सरस्वती रखा गया था। एक सुपर क्लस्टर 2017 में खोजा भारतीय खगोलविदों ने, एस्ट्रोनॉट्स के द्वारा खोजा गया, इसका नाम रख दिया सरस्वती। इसरो ने 4 अगस्त 2015 को राजस्थान के उदयपुर के फतेह सागर स्थित वेधशाला में एशिया की सबसे बड़ी और दूरबीन मल्टी एप्लीकेशन सोलर टेलीस्कोप का निर्माण किया था। तो अगर आपसे पूछें एशिया की सबसे बड़ी सौर दूरबीन कहाँ पर लगी है, तो ये लगी है राजस्थान के उदयपुर के फतेह सागर में स्थित है। चीन ने सबसे बड़ी दूरबीन फास्ट का निर्माण किया। जेम्स वेब दूर, जो दूरदर्शी है, ये विश्व की सबसे बड़ी दूरदर्शी है, जिसका प्रक्षेपण एरियन फाइव रॉकेट के माध्यम से अक्टूबर 2018 में फ्रेंच गुयाना से किया गया था। ठीक है, तो विश्व की सबसे बड़ी दूरदर्शी है जेम्स वेब, और अगर एशिया की सबसे बड़ी सौर दूरबीन पूछी जाए तो वो कौन सी है? वो भारत में उदयपुर में राजस्थान में स्थित है। ठीक है, ये सौर वाली है, ये चीज़ याद रखनी है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ तक हमने ब्रह्मांड के बारे में, आकाश गंगाओं के बारे में जाना। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं तारों के बारे में, और फिर हम सूर्य, पृथ्वी एक एक करके ग्रहों के बारे में जानेंगे। तो आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। ये सीरीज़ आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। और मोर अपडेट के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप study for civil services के किसी भी पेड ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कर सकते हैं। आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं तो आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी।
लगातार हमारे हर एक एग्जाम के लिए पेड बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं, टेस्ट सीरीज, प्रैक्टिस क्विज सारा कुछ स्टार्ट हो रहा है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन करें और इसका लाभ लें। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.